आदर्श अचार सहिंता लगते ही प्रदेश में चुनावी तैयारिया हुई शुरू जिला निर्वाचन अधिकारी ने प्रेस वार्ता कर दी जानकारी आदर्श अचार सहिंता लगते ही प्रदेश में चुनावी तैयारिया शुरू हो गई है यम्नानगर में आज जिला निर्वाचन अधिकारी एवं जिला उपायुक्त मुकुल कुमार ने अन्य अधिकारीों के साथ चुनाव को लेकर प्रेस कॉनफरेंस की और विस्तरत जानकारी दी निर्वाचन अधिकारी एवं उपायोग तुमुकुल कुमार ने बताया कि आयोग की हिदायत अनुसार 29 अक्तूबर 2019 तक जिले में आदर्श चुनाव सहिंता लागो रहेगी इसलिए सभी विभाग अध्यक्ष निगमो वे बोडो वे कार्याले अध्यक्ष आयोग के आदेशों की पालना करते हुए हर प्रिकार की अवांचित प्रचार सामगरी पोस्टर बैनर आदी कार्याले वे विभागिय भवनों से हटवाना सुनिश्चित करें उन्होंने बताया कि निर्वाचन आयोग द्वारा 27 सितंबर को अधिसूशन जारी की जाएगी और 4 अक्तूबर नामांकन भरने की अंतिम तारिख रहेगी 5 अक्तूबर को नामांकनों की जाँच होगी और 7 अक्तूबर को उम्मीदवार अपने नाम वापिस ले सकेंगे उन्होंने बताया कि 21 अक्तूबर को मतदान होगा और 24 अक्तूबर को मतगणना होगी प्रॉपरिटी में कोई जन्टा या कोई ऐसा पोस्टर पैनर या बोली नगाता है तो उसके पास कंसेंट केडिडेट की पर्मिशन होनी चाहिए कि उसके नुहती से वो उसको लगा रहा है यह तो यह मान जाएगा कि भिना उसके नुहती के उसको लगा यह जैसे कि आपको विजित है कि विदानसवाज जनौव में घचे की सीमा 28,00,000 होती है तो इसकी अंदर उनको अपने लिवेट रखती हैं सरगादी ग्षचा का सरस्ति विट्या मंति जगादी में रहेगा हैं जगादी में कंस्टरेंशी का हंदु गजश नंका इम्रेनगर में हैंन कि रृधर का M.L.ain College jean में एक हैए 7580 ऋटर से इस कि शरड़ोर में 358 हैं जगादी में 402 हैं यह अच्छा वह यह पंड में सो गया था कि जिला प्रशासन पूरी तरह से प्लास्टिक फ्री इलेक्षिन कराने के लिए कटिप बद्ध है और उसके लिए उक्त करवाही इंशोर की जाएगा उसके अंदर इन सारी बातों को उनको बता दिया जाएगा कि बिल्कुल प्लास्